तो मैंने ले लिया था कि एक rocket launcher लेके मेरे mission accomplished का report देना था चाती में और बाजू में और मेरे grenade मेरे पैर पे फटा हुआ था जी भर के लगाओ निशाने तुम चट्टानों का कुछ नहीं बिगार सकते जी भर के लगाओ निशाने तुम चट्टानों का कुछ नहीं बिगार सकते जिनकी रगों में देश प्रेम बहता है उन्हें ये जख्म नहीं मार सकते मैं हूँ आर्चे स्वाती और चल रहा है बजाओ for a cause जहां हम दिल से कह रहे हैं we for veterans जो है हमारे पूर्व सैनेकों के लिए Red FM की एक छोटी सी कोशिश इस मुहिम के जरिये हम उन जाबा सेनानियों को सपोर्ट कर रहे हैं जिन्होंने देश की सलामती को अपने जीने की वजह बना लिया इन्ही में से एक veteran आज मेरे साथ हैं जिनकी शौरे गाथा को पूरा देश सलाम करता है जैहिंद करनल 28 साल पहले मनीपुर तामिंग लॉंग में लॉंगडी पबरम के इलाके में हुए उस एनकाउंटर की मिम्रीज आज भी ताजा है पहले तो मेरे तरफ से Red FM सुनने वालों को सब प्यार परा सलूट जैहिंद, जैबारत आपका जो पहला सवाल है उसका जवाब में मैं कैसे बूल सकता हूँ यह तो एक फेमस डियलोग है Some people live a lifetime in a moment और उस उन पलो में मैं आज भी you remember that forever it was कई बार कभी कोई गाना सुनते वाक्त या कोई न्यूस पेपर पढ़ते वाक्त हम कई बार हो encounter याद आता है कई छोटे बच्चे देखने पर या तो यह एक memory है जो हमारे जो गाब है जो physical गाब है body में वैसे ही मेरे दिमाग में छपा हुआ है and it can never be forgotten और मेरा medal actual medal तो शौरे चक्रा नहीं है मगर उस encounter के memories जो है और जो उस encounter के बाद में उस गाउवालों ने जो प्यार दिया है वो है मेरा असली medal जो मैं आज भी बड़े गर्व से पैट के चल सकता हूँ तो sir उस encounter में आप बुरी तरह से गायल थे आपको गोली लगी थी आप एक grenade फेका गया था अचो आपके साथ साथ दो छोटे बच्चे भी थे जो गायल हुए थे लेकिन आपकी हलत जादा बुरी थी लेकिन जब आपको evacuate किया जा रहा था तब आपने से पहले उन बच्चों को बचाने के लिए कहा कि इनको लेके जाओ पहले उस वक्त में आपके मन में एक पार भी ये खयाल नहीं आया कि अगर medical attention में कहीं delay हो गया तो कुछ भी हो सकता है इतनी हिंसा और लड़ाई के बीच इंसानियत को आगे रखने का एक खयाल कैसे आपके जहन में आपाया फौज में जैसे हम बरती पहले बाद तो हम फौज में बरती इसलिए होते हैं क्योंकि हम अपने देश को और अपने देशवासियों से प्यार करते हैं हम उनके लिए जो हम weapons लेते हैं इनको बचाने के लिए लेते हैं इनको मारने के लिए जब मैंने ये दो बच्चे देखे, जिनको गायल हुआ, जिसका इस लड़ाई में कोई हिसा नहीं था, और कोई इनका रोल नहीं था, तो जो हमारे military academy में सिखाय जाता है, the safety, honor, welfare of your country and countrymen come first, मेरे दिमाख में सिखाय जाता है में बच्पन से, उसमें मेरा mission था कि there was a competition, government of India का writth होना था, वहाँ पर insurgents ने अपना लगा रखा था, और वह competition था, Indian government का, जो हमारे संप्रिदाय में जो liberties and freedoms asshore किये हैं, उसको uphold करना, विसावी the insurgents जो demand कर रहे थे, free nagaland, free nagaland, free nagaland, तो जो contest था, हम दोनों के बीच में था, जो insurgents रहा रहा हैं, इन में बच्छों का कोई रोल नहीं था, ना तो वह जानते थे किस रीजन के हैं, या किस रिलिजन के हैं, तो उनको, there was no way they would have been evacuated, या जिस तरह से उनको गाली लगा था, तो आर्मी हेलिकोप्टर उनके लिए So, Colonel Navo Brigadier Naughtyall, he said to the pilot, कि अगर इसका आखरी क्वाइश है, इसको पूरा करो, इन सब गायल थे, आपने अपनी जगह दो बच्छों की जिंदगी बचाने का decision लिया, और इन सब के बीच में, जो insurgents थे, जिन्होंने आप पर firing की थी, वो surrender कर चुके थे, और जाहर सी बाते क आपको मालूम है कैश्मीर में जो इंसरजन्सी शुरू हो गया था, तो उदर से हमारे आर्मी डिविजिन्स, एट मांटन डिविजिन्स बगारा जो थे, वो मूव कर गया था, वहाँ पे, मैं हमारे बिटैलन को, ब्रिगडे नौटियाल को खबर मिला था कि, इस इलाके मे मैं कोई इंसरजन्स है जो एक रेडियो टावर और एक ब्रिज को ब्लो आप करने के लिए गादर हुए, तो मुझे मिशन दिया गया था, इनको सर्च और लोकेट करने का, और डिस्ट्रोइ करने का, इनका मिशन काम्याब होने से पहले, तो मैं एक लोंग रेंज पेट्रो प्लओर से खिए निगे के लिए युग की चछ ब्लॉज अलॉज तो मैं में ब्लॉज ब्लॉज जो एक रिगा तो मैं ऐख दर जाती है, इनको सब्लाच तो मैं लोग पढ़ो अवा टा जिए पार मुद ऑना था, और रिफल के बट से भी मैं गाट्यान के लाज़ एक देखे किसमत ने ऐसा मोड लिया कि एंकाउंटर के 16 साल बाद जिंदगी फिर आपको लॉंगडी पब्रम लेकर आई जहां पर आप घायल हुए थे गाहँवालों ने आपको अपनी ट्राइब में एक ओनररी पुजिशन भी दी मुझे ये जानना है सर, 16 साल बाद आपने जिन दो बच्चों की जान बचाई थी उनसे मिलकर कैसा लगा आपको, how is that experience? कई बार मैं स्वचा था मगर मुझे दुबारा मौका नहीं मिला, मैं ऑस्पिटल में था कई एक साल तक उसके बाद मैं मिल्टरी स्कूल में गया, तो अचानक एक मेरे दोस्त थे, इस ब्रिगेडर जॉज, उन्हों ने एक पेट्रोल बेजा उस गाहों में, तो उस गाहों वालो ने मेरे को याद किया, कहां यहां पे कैप्टन साब गायलों की गुजर गए थे, तो उनको बताय गया, प्रिगेडर जॉज ने पूलवा के बोला, वो तो अभी जिंदा है, अच्छा, थे थोड़ यह थोडा, जिन्हों भी जूज़ वालों की जिंदा यह थोड़गो, थे बहुटने यह थे, थो फोड़ होड़ीड, बाद मेरे उनको पटे की जिंदा है, तो उनने फोन it was a big emotional, wow, suddenly I met those people, I saw the child, she became married, she had children of her own then I met the young boy, there were two children, so I met them, it was very emotional and the grandmother, on which I have had encountered in the house, she was also there and she started crying, hugging me and crying and then for me it felt like I am meeting my own family member, they gave me land also there oh my god that's huge yeah but they told me that this from this till the other hill is yours so I said I don't want any land I want some place in your heart जिनका देश पूरा है जो दिल में रहते हैं and I think more than that आप फॉर्ज में एक बार इंडुक्त हुए होंगे ये सेकंड आप एक ट्राइब में इंडुक्त हुए हैं not many people have such you know stories to share आपने अपनी चोटो से recover करने के बाद अपना ही स्कूल military school Bangalore जो है उसमें नौकरी शुरू करी वहाँ पे नई युवापीड़ी को train करने का मौका मिला आपको तो defense services की training में ऐसा क्या होता है कि एक आम आदमी, youth साहस और बहादरी के जजबे से भर उठता है क्या सोच है जो एक सेने को शौरे और बलेदान की प्रेना देती है I think yeah of course being part of that military academy and ethos really helps because you come up in stories of valor, courage you know whether it is Salaria or Batra or others you know you hear the stories you feel inspired because what the value that we place on our own life is lesser than what we value our country you know compared to our country and I think that is something that comes to us naturally like I told you before it is wrong to even think about your own personal safety or welfare or your profit or whatever at that time when you are in the battlefield जाने से पहले मैं आपसे जाना चाहूँगी कि हमारे listeners जो है हमारे देश के नागरिक जो है जो रड़े जोड़े मैं से जुड़े मैं इस वेक उनको आप क्या मेसज देना चाहेंगे जो जो अजादी मिला है हमिनंग्रहीन ज़ों से हमारे पिताजी एंड जो परेंथ के जनरेशन है वो तो ड़े बॉन Kneelरे जो चाहीं है जो जो लड़े उन्होंने हमें छोड़ा है हमारा फर्स बनता है कि हम हमारे आने वीचे जनरेशन के लिए leave this country in a better state the way they received it they left it better it is not just our rights or we want to make this country you have a right which we should and it is not by wearing a uniform alone you can save the country you can save the country wherever you are you are doing great service to the country you are being a patriot so sir we are trying to make this little effort for a cause we are trying to make this country we are trying to make this country we are trying to make this country I would like to hear you say a few words about we for veterans which is doing this movement what do you want to say about it it is a matter of inspiration so thank you for this we for veterans and I am a very lucky soldier who survived so many soldiers who don't make it and anonymously they go so for them so for them it goes to help the soldiers paraplegic homes where there are artificial limbs and so on I was lucky I was reconstructed army doctors are the best in the world and I am really lucky but there are many who are not lucky that people lose their legs they lose their limbs and the flag day you give contribution for the soldiers or for their families for their widows for their children for their children for their children and for their rehabilitation it gives a lot of help the government spends all the money that they can do whatever contribution you do even if it is one rupee it is your emotion that matters and remembering them remembering the soldiers who didn't live beyond for what they gave Thank you very much Colonel Saab for joining us today We hope those who have done so much we can do something for them and their families for their families if you want to be a part of the force and want to support our veterans then please visit KSB's website and do your contribution Let's celebrate Armed Forces Flag Day together for joining us we're on the active orie we're on the active ia झाल झाल